Welcome student, मैं Hrithik Sharma MBBS fourth year student. तो मैं आप सभी स्टूडेंट को इस वीडियो में जो आपके स्टेट की जो MBBS BDS counselling की जो शेड्यूल है जो आ चुका है, लेकिन मैं आप सभी स्टूडेंट को देरी हो चुकी है बताने में, क्योंकि मैंने आप सभी स्टूडेंट्स को रीज़न बता दिया था कि किस कारण मैं आप सभी स्टूडेंट को इन्फॉर्म नहीं कर पाया। लेकिन मैं अब इन्फॉर्म कर देता हूं आप सभी स्टूडेंट को। तो आपके जो काउंसलिंग से रिगार्डिंग जो शेड्यूल आया है वो 11 जनवरी 2022 को आ चुका था और आज है 15 जनवरी 2022, यानी 4 डेज़ मैं लेट हो चुका हूँ इन्फॉर्मेशन देने के लिए, क्योंकि मेरे यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम स्टार्ट हो चुके थे और साथ में आपको मैं बता दूं कि मुझे कोरोना हो चुका था, इस कारण मैं आप सभी स्टूडेंट को इन्फॉर्म नहीं कर पाया। तो आप सभी को मैं बता दूं कि जो आपका रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट हो चुका है, 12 जनवरी 2022 को स्टार्ट हो चुका है और इसकी जो लास्ट डेट है 18 जनवरी 2022, यानी आपके पास अभी 3 डेज़ अभी आपके पास बचे हुए हैं। तो जिन भी स्टूडेंटों ने MBBS BDS counselling के रिगार्डिंग जिन्होंने भी फॉर्म नहीं भरा है, रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, वो जाके रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं अभी भी। उसके बाद आपकी क्वेरी है जिसमें आपके ऑनलाइन जो आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे उसकी जो डेट है वो 12 जनवरी से लेके 19 जनवरी, यानी अभी आपके पास 4 दिन और शेष है, 4 डेज आपके पास बचे हुए हैं। इनके दौरान, इसके दौरान आप इन्हें वेरिफिकेशन करवा सकते हो। उसके बाद रिकन्सिलेशन ऑफ डाटा वो 20 जनवरी 2022 तक का टाइम दे रखा है आपको। उसके बाद आपकी जो publication of provisional state merit list of registered candidate वो आएगी 24 जनवरी 2022, यानी आपका रजिस्ट्रेशन की जो तारीख बंद होने के बाद एक वीक के बाद जो आपकी publication of provisional state merit list है वो पब्लिश हो जाएगी। उसके बाद जो भी क्वेरी होगी वो आप 25 जनवरी 2022 से लेके 26 जनवरी तक आप कर सकते हो। उसके बाद जो फाइनल मेरिट लिस्ट है आपके स्टेट की वो 27 जनवरी 2022 को आ जाएगी, यानी ये प्रोसेस है वो 30 से 14 डेज वो चलने वाला है। और नीचे इसके अंदर मेंशन ये भी कर रखा है schedule for choice filling allotment of for seats and will be notified in due course of time, यानी जो भी आपका choice filling, choice locking, seat allotment reported कब करना है कॉलेज को, वो सब हम आप सभी स्टूडेंट को इन्फॉर्मेशन दे देंगे। कब से राउंड स्टार्ट होने वाले, राउंड फर्स्ट कब स्टार्ट होगा, राउंड टू कब स्टार्ट होगा, उसके बाद मॉपअप राउंड कब स्टार्ट होगा, उसके बाद स्पॉट राउंड कब स्टार्ट होगा, सबकी इन्फॉर्मेशन हम शेड्यूल में दे देंगे। उन्होंने नीचे मेंशन किया गया है। आप जो OJEE की काउंसलिंग की जो वेबसाइट्स है उस पर भी आप विजिट कर सकते हो। वैसे तो मैं आप, आप सभी स्टूडेंट को इन्फॉर्म कर दूंगा, लेकिन लेकिन मैं कर नहीं पाया क्योंकि कई कारणों से मैं कर नहीं पाया। तो अब मैं रेगुलर हूँ, तो आप सभी स्टूडेंट को इन्फॉर्म करता रहूँगा। और अब कल ही वीडियो मेरी आने वाली है कि आपको प्रेफरेंस ऑर्डर में कॉलेज को कैसे रखना है, क्योंकि प्रेफरेंस ऑर्डर ही सबसे मेन रीजन कारण है। क्योंकि यदि आपने थोड़ा भी ऊपर नीचे कर दिया तो आपको सीट नहीं मिल पाएंगी काउंसलिंग के रिगार्डिंग, काउंसलिंग के दौरान सॉरी। क्योंकि सबसे मेन इंपॉर्टेंट होता है आपके चॉइस लॉकिंग, चॉइस फीलिंग। थोड़ी सी भी गलती कर दी आपको पूरी साल भुगतना पड़ेगा। तो मैं आप सभी स्टूडेंट को जल्द ही लाने वाला हूँ, कल तक वो वीडियो आ जाएगी, पब्लिश हो जाएगी मेरे चैनल पे। तो आप सभी स्टूडेंट मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको आपके स्टेट्स की रिलेटेड न्यूज़ समय समय पर प्राप्त होती रहे। जय हिंद, धन्यवाद दोस्तों।